Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक बहुत सुंदर सा बेबी सेट जिसमें हमने कार्डिगन, कैप और सॉक्स बनाए हुए हैं। कार्डिगन की वीडियो अपलोड हो चुकी है, आप मेरे चैनल पे विजिट कर सकते हैं, वहाँ से आपको इसकी वीडियो मिल जाएगी। अगर आपको नहीं मिल रही है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं वीडियो शेयर ज़रूर करूँगी। आज हम बनाएंगे इसके लिए कैप और सॉक्स, ठीक है। तो देखिए मैं आपको कैप दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने ये कैप बनाई है। बिगनर्स के लिए तो बहुत ही अच्छी ये कैप बनेगी। और आपको इससे बड़ा या छोटा बनाना है तो इसके लिए भी एक वीडियो आएगी, ठीक है। तो उसमें मैं फंदे बता दूंगी आपको, उसी हिसाब से आप बनाइएगा। और ये देखिए बहुत सुंदर सा सॉक्स मैंने बनाया हुआ है। अगर न्यू बॉर्न बेबी के लिए आप बना रहे हैं तो भी ये सॉक्स आ जाएगा, क्योंकि न्यू बॉर्न बेबी यहाँ से आपको थोड़ा हल्का सा ये बांधने के लिए ऐसे बनाना होगा। बाकी न्यू बॉर्न बेबी के पैरों में ये आ जाएगा और सिक्स मंथ के बेबी के भी पैरों में ये आ जाएगा आराम से। ये देखिए इस तरह से हाथ से बनाए हुए जो भी स्वेटर, सॉक्स कुछ भी होता है वो स्टिचेबल होते हैं, खींचने वाले होते हैं, ठीक है। अगर आपको फिर भी ये थोड़ा बड़ा लग रहा है न्यू बॉर्न बेबी के लिए तो इसमें थोड़े से फंदे कम कर सकते हैं, उसके लिए मैं आप दूसरी वीडियो बनाऊंगी, ठीक है। तो ये बनाए हमने सॉक्स, ये बनाई हमने कैप और कार्डिगन की वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं, ठीक है। तो कहीं पे भी कोई कंफ्यूजन होती है आपको, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी हेल्प ज़रूर करूँगी। तो चलिए सबसे पहले हम इसका कैप बना लेते हैं, उसके बाद बनाएंगे इसकी सॉक्स। तो देखिए ये कैप हमने बहुत सिंपल तरीके से बनाई है। यहाँ पे हमने सेवेंटी टू फंदे, बहत्तर फंदे ले लिए हैं और उनमें हमने दो उल्टे दो सीधे का पैटर्न दे दिया है। आप इससे ऊपर जो पैटर्न देंगे उसकी वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। पार्ट वन में मैंने स्वेटर जो बनाई है उसी में मैंने पैटर्न की वीडियो दी है। तो इसको फटाफट बनाएंगे पैटर्न डाल करके, ठीक है। तो देखिए ये ऊन हमारी इस तरह की ऊन है। अगर आपके पास मोटी ऊन है तो इसमें चार से छः फंदे आप कम कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बना लेते हैं इसको। पैटर्न देने के बाद मैंने बना लिया है ये। ये पैटर्न आप प्लीज़ पार्ट नंबर वन में ज़रूर देखिएगा, जिसमें स्वेटर की वीडियो दी है मैंने। स्वेटर की वीडियो आपको अगर नहीं मिल रही है तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं लिंक शेयर कर दूंगी। वैसे आप चैनल पे विजिट करेंगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। देखिए साढ़े पाँच इंच लगभग बन गया है। इसको हम टोटल बना लेंगे। येलो कलर का जो ऊपर से मैंने बनाया है इसमें आप पैटर्न नहीं देंगे, इसको चार पाँच रो बना लेते हैं। तो देखिए कैप की जो लंबाई है कंप्लीट हो गई है। ये देखिए साढ़े पाँच साढ़े पाँच इंच लगभग ये हो गया है। इसको क्या करेंगे हम, हमने यहाँ पे आधे आधे फंदे ले लिए हैं। एक एक में एक ज़्यादा है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब क्या करेंगे, पहले एक साइड का हम बंद कर लेंगे, ठीक है। एक साइड का कैसे करेंगे, इनको बिल्कुल आधे आधे कर लेंगे।
देखिए कितने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह। अट्ठारह के डबल हैं तो अठारह, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह। यहाँ तक हमारा एक नोट लगा लेंगे। ये देखिए, यहाँ से इधर को अठारह है, इधर से अठारह है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले तो इनको सारे निकाल लेंगे, ठीक है, और इनको इस नीडल में ही लगा लेंगे, ठीक है। अब इस साइड के फंदे ले, ले लेंगे इसमें, इस तरह से, ठीक है। अब क्या करेंगे, इनको और इनको ये हो गए, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ से फिर से अठारह फंदे बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और ये अठारह, ठीक है। इस साइड भी हमारे अठारह होंगे, एक ज़्यादा होगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह और एक एक्स्ट्रा है हमारे पास, ठीक है। क्या करेंगे, इस साइड से ले लेंगे ऐसे, ठीक है। इनको निकाल लेंगे और ऐसे पीछे साइड से इनको इसमें भर लेंगे। ये देखिए, ठीक है, ये हो गया। अब हमारा धागा कहाँ है, बीच में।
इस तरह से एक फंदा इस नीडल से, देखिए आधे फंदे हमारे इधर हैं और आधे इस साइड है, ठीक है। एक फंदा इस नीडल से लेंगे, देखिए एक फंदा इस नीडल से, एक फंदा इस नीडल से, दो का एक कर लेंगे। अब ये जो हमारा एक फंदा बना हुआ है इसको वापस इसी नीडल में लेंगे और यहाँ से एक फंदा और लेंगे और यहाँ इस वाले नीडल का भी एक फंदा लेंगे। तीन हो गए, तीनों का एक कर लेंगे। जो बना हुआ है उसको भी लेंगे, एक यहाँ से दूसरा और यहाँ से तीसरा, तीन का एक, तीन का एक, तीन का एक, तीन का एक। इसी तरह से पूरी नीडल हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको कंप्लीट कर लेते हैं। अब देखिए हमारा इस साइड एक फंदा ज़्यादा था ना, उस उसमें क्या करेंगे हम, एक और ये दो, यहाँ के दो फंदे ले लेंगे तो यह यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। इसको ऐसे ले लेंगे, ठीक है, हो गया एडजस्ट। अब हमारे बराबर फंदे हैं, इस तरह से जो फंदा बना है उसको भी ले लेना है और जो फंदे हमारे पास हैं उस एक इस नीडल का, एक इस नीडल का, उनको भी ले लेना है। तो चलिए कंप्लीट कर लेते हैं सारा। ये देखिए सारे फंदे हमने बंद कर लिया, लास्ट फंदा रह गया था उसको नोट लगा लेंगे ऐसे, ठीक है। अब कैप हम बैक साइड से ऐसे इसको सिल देंगे, बैक साइड से सिलेंगे इसको और थोड़ा सा यहाँ पे इस तरह से तिरछा करके सिल देंगे, ठीक है। तो चलिए मैं इसको सिल के ले आती हूँ वापस। तो देखिए यहाँ किनारे पे मैंने थोड़ा सा इसको सिल लिया था, जो कि ये ईयर जैसे लगे थोड़े से। तो आप इसी कलर से भी सिल सकते हैं, ब्लैक कलर से भी इसको सिल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको फटाफट सिल लेते हैं और इसमें पॉम पॉम बना करके लगा देते हैं। आप इसके पॉम पॉम थोड़ा सा बड़े भी बना सकते हैं, ठीक है। तो कैसे सिलेंगे इसको देख लीजिए।
Are you sleeping? Are you sleeping, Brother John? Brother John? Morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding dang dong, ding dang dong.
Are you sleeping? Are you sleeping, Brother John? Brother John? Morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding dang dong, ding dang dong.
Are you sleeping?
तो देखिए इस तरह से हमने इसको सिल लिया है। पॉम पॉम कैसे बनाया है इसको मैंने आगे भी बताया आपको, वीडियो को पूरा देख लीजिए। अब बना लेते हैं इसके सॉक्स। तो देखिए ये सॉक्स हम न्यू बॉर्न बेबी के लिए भी बना सकते हैं और सिक्स मंथ के बेबी के लिए भी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने फोर्टी फंदे ले लिए हैं टोटल, सिंगल फन, सिंगल धागे से लिए मैंने ये फोर्टी फंदों को हम पर्ल में बना लेंगे, ठीक है। पहली रो बना रहे हैं हम फ्रंट साइड की, इसके बाद हम बैक साइड की भी बनाएँगे, फिर फ्रंट साइड की भी। इसी तरह से उल्टा उल्टा ही बनाएँगे, दोनों साइड पर्ल में बनाएँगे और इसमें छः लाइनें बनाएँगे, मतलब बारह रो, बारह रो बना करके आते हैं वापस। इसी, इसी तरह से बनाने हैं, ठीक है। तो चलिए बारह रो कंप्लीट करके आते हैं वापस। तो देखिए यहाँ पे हम छः लाइनें बना के आ गए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। एक लाइन हमारे दो रो से बनती है, एक फ्रंट की एक बैक की रो बनाएँगे तो हमारी एक लाइन बनेगी। इसी तरह से हमने बारह रो बना लिए हैं। बारह रो बनाने के बाद अब हम फ्रंट साइड में आ गए हैं। यहाँ पे हम डिवाइड करेंगे फंदों को, हिस्से करेंगे, ठीक है। हमको पांच हिस्से करने हैं। तो यहाँ पे हमारे टोटल फोर्टी फंदे हैं। फोर्टी फंदों को हम फाइव से डिवाइड करेंगे तो फाइव एट जा फोर्टी, मतलब आठ आठ फंदे आएंगे हमारे, ठीक है। आठ आठ फंदे आएंगे तो दो हिस्से हम इस साइड रखेंगे, दो हिस्से हम इस साइड रखेंगे, बीच में हम एक हिस्सा रखेंगे, मतलब आठ का दो डबल होगा सोलह, सोलह फंदे हम इस साइड रखेंगे और सोलह फंदे हम इस साइड रखेंगे और बीच में आठ फंदे रखेंगे। यहाँ डबल रखेंगे, यहाँ डबल, यहाँ पे सिंगल, ठीक है। तो चलिए वही बना लेते हैं हम।
पहला फंदा ले लेंगे, सोलह फंदे बना लेंगे हम। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह और ये सोलह, ठीक है। तो अब हमने एक हिस्स, दो हिस्से ये बना लिए, दो हिस्से हमारे इस साइड है, तो बीच वाले एक हिस्सा जो हमारा आठ फंदा है उनको बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, सात फंदे बना लिए। एक फंदा और बनाएंगे, लेकिन एक फंदा आठवें फंदे को और इस साइड के एक फंदे को हम इस तरह से ले लेंगे। जो बीच का, बीच में जो फंदा है ना, जो आठवां फंदा है, उसको हम सिंपल नहीं बनाएंगे, उसको लेंगे, बीच वाले फंदे का एक लेंगे और साइड वाले जो हमारे पास सोलह फंदे हैं उसमें से एक फंदा लेंगे इस तरह से, और इनको दो का एक कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ हमारे पास पंद्रह फंदे रह गए, ठीक है। यहीं से वापस हो जाएंगे, इस फंदे को बना लेंगे और फिर से हम सात फंदे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। आठवें फंदे को हम साइड वाले से एक फंदा और लेंगे, दोनों को दो का एक कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ भी हमारे पंद्रह फंदे रह गए, सोलह सोलह फंदे साइड में थे हमारे, अब एक एक घट के पंद्रह रह गए, ठीक है। अब पहला फंदा ऐसे ही बना लेंगे, यहीं से वापस जाएंगे, सात फंदे बना लेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। आठवां फंदा लेंगे और यहाँ से एक फंदा और लेंगे, तो यहाँ पे पंद्रह थे, अब हाँ हो गए यहाँ पे चौदह। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, ठीक है। चौदह फंदे हो गए। यहीं से हम वापस जाएंगे, धागे को आगे कर लेंगे, पहला फंदा हम ऐसे ही ले लेंगे, सॉरी पहला फंदा हम बना लेंगे और गिनेंगे इनको दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। ये आठवां फंदा और साइड में से एक फंदा, एक एक फंदा साइड में से हर रो में कम होती जाएगी, एक बार इस साइड से, एक बार उस साइड से। यहीं से वापस हो जाएंगे, धागे को आगे करेंगे और इस फंदे को हम बना लेंगे। तीन, चार, पाँच, छः और ये सात, सात हो गए। ये आठवां फंदा और इस साइड का फंदा दो का एक कर लेंगे, ठीक है। और यहीं से वापस जाएंगे, धागा आगे कर लेंगे, पहला फंदा हम ऐसे ही ले लेंगे, सॉरी पहले फंदे को बनाना बहुत ज़रूरी है, बना लेंगे।
और इसी तरह सात फंदे बना लेंगे। चार, पाँच, छ और ये सात, ठीक है? ये देखिए, आठवां फंदा है। आठवें फंदे को बगल वाले फंदे के साथ जोड़ देंगे ऐसे। और यहीं से वापस जाएँगे, धागा आगे करेंगे, सात फंदे फिर बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। आठवां फंदा और बगल वाले से एक फंदा, दो का एक। फिर वापस धागा आगे करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। आठवां फंदा और इसको यही से वापस करेंगे। ठीक है, इस तरह से हम बना लेते हैं। तो आ गया होगा आपको समझ में, बीच के जो आठ फंदे हैं वो तो रहेंगे ही, साइडों के जो फंदे हैं वो एक एक करके हमने कम करने हैं। देखिए दो, एक आठवां फंदा लेना है, एक साइड वाले से लेना है ऐसे, और इसको बना के यहीं से वापस आ जाना है। फिर सात फंदे फिर बना लेने हैं। इस फंदे को इस फंदे के साथ जोड़ लेना है। ठीक है, तो चलिए इसी तरह से हम बना लेते हैं। बाकी मैं बता देती हूँ आपको कितने फंदे आपको लास्ट में रखने हैं। ठीक है, ये देखिए इस साइड एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ, आठ एक हिस्सा है ना, उसमें हम एक फंदा और ले लेंगे। नौ, नौ फंदे इस साइड रखने आपको, नौ फंदे इस साइड। ठीक है, धागा आगे करेंगे और बना लेंगे। तो चलिए इसको बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ फंदे रह गए हैं। एक साइड का हमारा हो चुका है, इस साइड ले लेंगे। ये देखिए ये फंदा और ये फंदा, आठवां फंदा और एक। इस साइड भी हमारे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ फंदे रह गए। ठीक है, तो यहीं से वापस हो जाएँगे। दोनों साइड नौ नौ फंदे हमारे। अब इनको बना लेंगे। जब हमारे दोनों साइड बराबर फंदे हो जाएँगे वहीं से वापस आके रो को कंप्लीट करेंगे।
देखिए, सीधे साइड से ही हमने शुरू किया था बनाना। अब सीधे साइड से हम इस रो को कंप्लीट करेंगे। देखिए, आठ फंदे हमारे बीच में हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। नौ फंदे इस साइड, नौ फंदे इस साइड, आठ फंदे बीच में, ठीक है? तो इतने ही फंदे हमको ले लेने हैं, बाकियों को हम बना लेंगे। लास्ट फंदे को हम सीधा कर लेंगे। तो ये हमारा पंजा आगे को निकल चुका है। अब हम ऊपर को बनाएँगे तो यहाँ पे एक रो और दो रो दो रो कंप्लीट करके तीन रो कंप्लीट करेंगे। ये फ्रंट साइड का है, एक बैक साइड का, एक फ्रंट साइड का, एक बैक साइड का। तीन रो कंप्लीट करके आते वापस। तीनों ही रो पर्ल में बनानी है हमको और पूरे पूरे फंदे बनाने। देखिए हमने तीन रो बना ली है, ठीक है। तीन रो बनाने के बाद अब हम डोरी के लिए यहाँ पे फंदे बनाएँगे। पहला फंदा ऐसे ही ले लेंगे, दूसरा फंदा हम सीधा बनाएँगे। धागा आगे करेंगे, हम इन दो फंदों को एक कर लेंगे, दो का एक, ठीक है। फिर एक सिंपल फंदा बनाएँगे, फिर धागा आगे करेंगे, फिर हम दो फंदों का एक बना लेंगे। फिर एक सिंपल धागा, सिंपल फंदा बनाएँगे सीधा, फिर धागा आगे करेंगे और दो फंदों का एक बनाएँगे। इसी तरह से हम पूरी रो कंप्लीट करेंगे। धागा आगे, जाली देते हुए दो फंदों का एक और एक फंदा सिंपल, फिर धागा आगे, जाली देते हुए दो फंदों का एक, एक फंदा सिंपल, फिर धागा आगे, दो फंदों का एक, फिर एक सिंपल, ठीक है। तो चलिए रो कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए हमारी जाली वाली रो कंप्लीट हो गई है। बैक साइड की रो बनाएंगे उल्टा उल्टा, ठीक है। ये जाली वाला फंदा भी हमको बना लेना है। अब हम फिर से पर्ल में बनाएंगे, बैक साइड की बना रहे हैं, फिर फ्रंट साइड की भी पर्ल में बनाएंगे, मतलब उल्टा उल्टा बनाएंगे, फिर बैक साइड की बनाएंगे, फिर फ्रंट साइड की बनाएंगे। चार रो बना लेंगे, ठीक है। चार रो इसी तरह से पर्ल में बनाएंगे, चारों रो हमको उल्टी उल्टी बना लेनी है, ठीक है। तो चलिए बना लेते हैं। तो देखिए ये बना दिया हमने, बैक साइड से हमने शुरू किया था पर्ल वाली रो, फिर फ्रंट साइड में भी पर्ल, बैक साइड में भी और फ्रंट साइड में। अब आ गए हम बैक साइड में, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक सॉक्स बनाया हुआ है, ये देखिए इस तरह से बनेगा, ठीक है। अब हमने ये जो दो रो हैं, दो लाइनें हैं, ये बना दी हैं। ये देखिए, ये जाली के बाद दो लाइनें हमने इसमें भी बनाई है, इसमें भी बनाई है, ठीक है। अब हम जैसे हमने स्वेटर बनाया है, जैसे हमने ये कैप बनाई हुई है तीन कलर में, उसी कलर को हम यूज़ करेंगे, ठीक है। जैसे इसमें किया है हमने येलो, ब्लू और रानी कलर, ठीक है। तो बैक साइड से या इसमें स्टार्ट करते हैं येलो कलर लगाते हुए, इस तरह से नोट लगा लेंगे और ग्रीन कलर का धागा हमको ऊपर चाहिए, यहाँ से बहुत ऊपर है तो बाद में हम इसको दोबारा लगा लेंगे, ठीक है। अब हमको क्या करना है, यहाँ से बना लेने हैं दो फंदे उल्टे बनाए हमने, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे, ठीक है। तो इसी तरह से दो उल्टे दो सीधे का पैटर्न देंगे, जैसे हम बॉर्डर में दे देते हैं, ये देखिए। तो इससे थोड़ा सा स्टिचेबल हो जाता है, जो सॉक्स होता है ना, स्टिचेबल हो जाता है। ये देखिए, ये पतला लग रहा होगा, लेकिन जब ये बच्चा पहनेगा उसके हिसाब से खींच जाएगा। तो चलिए ऐसे ही हम चार रो येलो की, चार ब्लू की, चार पिंक की बना के आते हैं वापस। तो देखिए यहाँ पे हमने तीन कलर से बना लिए हैं, दो उल्टे दो सीधे का पैटर्न। अब बैक साइड से मैंने ये ग्रीन कलर का लगा लेना है। पहली रो हम दो उल्टे दो सीधे ही बनाएंगे, ठीक है। इस तरह से जो फंदे उल्टे हैं उनको उल्टे बनाएंगे और जो फंदे सीधे हैं उनको सीधे बनाएंगे। तो ये रो कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए पहली रो हमने दो उल्टे दो सीधे बनाए थे। अब दूसरी और तीसरी रो हम कैसे बनाएंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा आगे करके एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा। इसी तरह से हम दो रो कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। एक उल, एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा बना के ये है हमारी फ्रंट साइड की रो और बैक साइड की रो भी कंप्लीट करते हैं ऐसे ही। तो देखिए दो रो बना करके हम आ गए फ्रंट साइड की रो में। फ्रंट साइड की रो आपको कैसे बनानी है, अगर आपको इस तरह से बनाना है तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इस तरह से सुई से बंद किया हुआ है, ठीक है। अगर आपको टफ लग रहा है तो आप नॉर्मल तरीके से भी बंद कर सकते हैं, जैसे दो फंदों का एक करते हुए, ठीक है। तो इसको बनाएंगे हम फ्रंट साइड में एक फंदा जो सीधा फंदा है उसको बना लेना है। फिर धागा आगे करेंगे, उल्टे फंदे को हमको ऐसे ही ले लेना है, धागे को पीछे करेंगे, सीधा फंदा बना लेना है। धागा आगे ज़रूर करना है हमको, लेकिन उल्टा फंदा बनाना नहीं है। उल्टे फंदे को ऐसे ही ले लेंगे, सीधे फंदे को बना लेंगे। उल्टे फंदे को हम ऐसे ही ले लेंगे, धागा पीछे करके सीधे फंदे को बना लेंगे, ठीक है। ये कई बार मैं गले भी बनाती हूँ इस तरीके से, कई बार मैंने सॉक्स या स्वेटर में भी इस तरह का बनाया हुआ है। जो पुराने व्यूअर्स हैं उनको पता होगा सुई से कैसे बंद करते हैं, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है कि आप सेम तरीके से बनाएं, अगर आपसे नहीं बन रहा है तो आप सिंपल तरीके से दो फंदों का, दो उल्टे दो सीधे जब बनते हैं हमारे, इन्हीं को बनाते हुए आएँ और फंदे बंद कर दें लास्ट में, ठीक है। उल्टा फंदा हमें नहीं बनाना है और सीधा फंदा बनाना है। देखिए धागा हमको आगे ज़रूर करना है, लेकिन उल्टे फंदे को हमको बिना बनाए ऐसे ले लेना है और धागे को पीछे कर लेना है और सीधा फंदा बना लेना है। धागा आगे करना है, उल्टा फंदा ले लेना है, धागे पीछे करना है, सीधा फंदा बना लेना है इस तरह से, ठीक है। अब हम धागे को कट कर लेंगे और सुई में ले लेंगे। तो देखिए धागा हमने ले लिया सुई में। सुई को कैसे बनाएंगे हम, देखिए पहला फंदा हम इस फंदे में ले लेंगे, पहला बार जो सुई लेंगे इस फंदे में लेंगे, दूसरा जो उल्टा फंदा है उसमें ले लेंगे, ठीक है। ये हम शुरुआत कर रहे हैं सिंगल सिंगल फंदों में, ठीक है। अब देखिए पहला जो हमारा सीधा फंदा था उसको हम इस तरह से नीडल में ले लेंगे और सुई से इसको और दूसरे वाले फंदे को ऐसे दोनों फंदों को ले लेंगे। ऐसे ही हम उल्टे वाले फंदे के साथ करेंगे। उल्टे वाले फंदा जो हमने छोड़ दिया था उसको उठा लेंगे और उसमें ले लेंगे और नए वाले फंदे में ले लेंगे। तो एक पुराने फंदे में लेना है हमको, एक नए फंदे से जोड़ देना है उसको, ठीक है। तो ये हमारा पुराना फंदा है, इसमें हम बिल्कुल ऊपर से इसको ले लेंगे, पुराने फंदे को नए फंदे के साथ जोड़ेंगे। ऐसे ही हम बैक साइड में भी करेंगे। उल्टा फंदा है, उल्टे फंदे को हम ऐसे उठा लेंगे, पुराने वाले फंदे को ऐसे बनाएंगे, नए वाले फंदे को ऐसे जोड़ देंगे, ठीक है। तो बहुत आसान है इसको बनाना। सीधा फंदा, पुराना वाला और नया वाला, फिर उसके बाद उल्टा फंदा बैक साइड से उठा लेना है, पुराना वाला और नया वाला, इस तरह से इनको जोड़ लेना है। कई व्यूअर्स के समझ में नहीं आता है तो कोई इतनी बड़ी इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप इसको सिंपल तरीके से भी सारे फंदे बंद कर सकते हैं। तो चलिए इसको इसी तरह से हम बंद करेंगे। पूरी रो हमको इसी तरह से बनानी है। एक पुराना फंदा सीधे फंदे के साथ, देखिए ये सीधा फंदा है, ये सीधा फंदा है, सीधे फंदे को सीधे फंदे के साथ ऐसे जोड़ लेंगे और उल्टे फंदा, अब उल्टा फंदा आ गया, उल्टे फंदे को यहाँ से उठा लेंगे पुराना फंदा, पुराने फंदे को नए फंदे के साथ जोड़ लेंगे, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आएगा बंद, ठीक है। तो चलिए सारे फंदे बंद कर लेते हैं। तो देखिए सुई से हमने बंद कर लिया है, ठीक है, इस तरह से आएगा ये। अगर आपको समझ में नहीं आया तो परेशान मत होइए, हमने, मैंने कई सारी वीडियो और भी बनाई हुई है, पहले आप सीख लीजिए उसके बाद इसको अप्लाई कीजिए, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि इसी तरह से हम बंद करेंगे, सिंपल तरीके से भी हम सारे फंदे बंद कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम इसको सिल लेंगे। देखिए ये हमारा उल्टी साइड है और ये सीधी साइड है, इसको ऐसे उल्टी साइड से ऐसे बना लेंगे। और जो हमने यहाँ पे बॉर्डर दिया है, बॉर्डर को यहाँ से एड़ी तक इसको सिल लेंगे ऐसे, फिर ये नीचे से ये सिल लेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको सिल लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने सॉक्स सिल लिया है इस तरह से और इस तरह से, ठीक है। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। ये देखिए दिखने में बहुत छोटा है, लेकिन ऐसे ही अगर इसको खींचेंगे तो ये इस तरह से आ जाएगा, देखिए, ठीक है। अब इसकी डोरियाँ बना लेते हैं हम। दोनों सॉक्स हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, इसकी डोरियाँ बना लेते हैं। डोरी बनाने के लिए क्या करेंगे, देखिए आपको डबल धागा ले लेना है, ठीक है। इस धागे को ऐसे डबल कर लेंगे। ये मैं आपको थोड़ा सा एग्जाम्पल दे दे रही हूँ, ठीक है, इस तरह से। और इसको कट कर लेंगे यहाँ से, जितना भी आपको धागा चाहिए उसको कट कर लेंगे। फिर एक सिरा पकड़ेंगे, एक सिरे से हम इस तरह से लपेटते जाएंगे और तब तक लपेटेंगे जब तक ये अपने आप मुड़ने न लगे। देखिए इस तरह से हम बनाएंगे। ये हो गया। अब इसको हम बराबर ऐसे डबल करेंगे तो ये हमारा डोरी बनके तैयार होगी, जो कि अब खुलेगी नहीं, ठीक है। तो आपको इतना लंबा धागा करना है कि उसका डबल करेंगे और उसको डबल करने के बाद उसको बांधना ऐसे है, ठीक है। तो देखिए इतने लंबे धागे को हमने डबल किया तो ये इतना हो गया। अब इसको हम सॉक्स के अंदर ऐसे जो हमने ये होल बनाए इसमें ले लेंगे और इतना लंबा बनाएंगे कि ये बांधने लायक हो जाए, ठीक है। तो इतना लंबा आपको धागा ले लेना है। तो चलिए बना लेते हैं डोरियाँ। तो देखिए डोरी कंप्लीट हो गई है। यहाँ पे मैंने पॉम पॉम भी बना लिए हैं कलरफुल। ये देखिए बहुत सुंदर ये लग रहे हैं। आगे आपको देखने को मिलेगा ये कैसे बनाए। और ये देखिए डोरी को अगर मैं मैं मेजरमेंट करूँ, इसका, इसकी लंबाई देखूँ तो ये देखिए, सत्रह इंच टोटल इसकी लंबाई है, ठीक है? तो इतना ही आप बना लीजिएगा, सोलह सत्रह इंच। इसके डबल से डबल धागे लेने पड़ते हैं, ठीक है? अब हम बना लेते हैं पॉम पॉम। इस तरह से मैंने ये चार धागे दस बार लपेट लिए और धागे को हमने कस के बाँध लिया है। इतनी टाइट से बांधे कि इसके धागे ना निकले जब हम इसको कट करेंगे, ठीक है? तो ये देखिए, ये बन चुका है और अब हम इसकी कटिंग करेंगे। इन धागों को पकड़ लेंगे पहले और सब धागों को खोल लेंगे काट करके। ये देखिए, इसके बाद हम इसकी गोलाई लेंगे इस तरह से और दोनों साइड से हम इस तरह से फ्लावर की तरह पकड़ लेंगे और जितना आपको इसकी गोलाई चाहिए उतनी आप रख लीजिए। अगर आपको बड़ा चाहिए तो आप इसमें थोड़े से लपेट ले और धागे उसके बाद कटिंग करें। तो इस तरह से ये पम पम मैंने बनाए हुए हैं, आप भी बना लीजिए। बहुत आसान तरीका है इनको बनाना, ठीक है? तो ये रेडी हो चुके हैं। अब इनको हम सॉक्स में कैसे लगाएँगे देखिए, एक सिरे में हम पम पम को सिल लेंगे, पहले बांध लेंगे, इसमें नोट लगा लेंगे इस तरह से। ये देखिए, कैप में भी चाहें तो आप इसी तरह का कलरफुल पम पम लगा सकते हैं। और इसको ना नोट अच्छे से लगाइएगा, क्योंकि जब बच्चा पहनता है फिर धुलता है तो खुलने का डर रहता है। तो पहले ही इसको इतनी अच्छे तरीके से बांध लेंगे कि ये फिर खुले ना, ठीक है? तो इस तरह से कट करेंगे और देखिए इस एक साइड को बांध दिया हमने, दूसरी साइड को हम कुरुसिया की मदद से जो हमने ये जालियाँ बनाई थी इसमें से ले लेंगे इनको, डोरी को ले लेंगे इसके होलों में से, ठीक है? देखिए बहुत टाइट बना हुआ है। इस तरह की डोरी बनाएंगे तो आप खुलेगी नहीं ये डोरी। तो इसी तरह से जितने भी होल बने हुए उसके अंदर से हम इनको निकाल लेंगे। इसे उलझता नहीं है, बच्चा बार बार नहीं तो फंसा देता है। इस तरह से इनको कर लेंगे और दूसरा पम पम इस साइड को हम बांध लेंगे। आपको कोई भी कहीं पे भी अगर कोई दिक्कत हो रही, हेल्प चाहिए, आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपकी हेल्प ज़रूर करूँगी, ठीक है? तो कोई अगर वीडियो में भी कोई आपको दिक्कत है, कोई आपको गलत लग रहा है, कोई चीज़ अगर गलत मेरे से बनी हुई है तो उसके लिए भी आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट में। मैं आपके कमेंट का बहुत इंतज़ार करती हूँ और मुझे अच्छा लगता है अगर आप मेरे बनाए हुए स्वेटरों को पसंद करते हैं और इसी तरह के स्वेटर बनाते हैं और उसके बाद मुझे बताते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए इस तरह से पम पम हमने दोनों साइड से बांध लिए हैं, तो दोनों सॉक्स से तैयार कर लेते हैं।
ये देखिए, दोनों सॉक्स हमारी दोनों साइड से पम पम बध गए हैं। अब ये निकलने निकलने का ख़तरा इनका बिल्कुल भी नहीं है डोरियों का। और ये देखिए, इस तरह से बाँध लेंगे, जो कि बहुत सुंदर ये लग रहा है। आप इस तरह के सॉक्स बना सकते हैं बच्चों के लिए, बड़ों के लिए भी बना सकते हैं, बच्चों के लिए। एक साल के बच्चे के लिए आप इसमें फिफ्टी फंदे लीजिएगा। हमने नीचे से फोर्टी लिए थे ना, आप फिफ्टी लीजिएगा। तो दोनों सॉक्स बन के हमारी तैयार हो गई हैं। साथ में हमने आज बनाई थी इसकी कैप। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। नए हैं चैनल में, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ। और पहले भी मैं आपको मेंशन कर चुकी हूँ कि अगर कोई गलती होती है मुझसे तो ज़रूर बताइएगा। कहीं पे भी आपको लगता है कि ये गलत है तो ज़रूर आप मुझे कमेंट में बताइएगा, ठीक है? तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे, मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक ले बाय बाय।